दोस्तों, जैसे कि आपको पता होगा बीपीएससी ने अभी टीचर के बहाली के लिए हर सेकंड नया नया नियम लागू कर रहा है और कुछ ना कुछ उसमें चेंजेस कर रहे हैं या कुछ ऐड कर रहे हैं। अभी अभी जस्ट चार घंटे पहले जैसे कि देख सकते हैं, जो बीपीएससी के चेयरमैन हैं अतुल प्रसाद सर प्रसाद सर ने अभी कुछ क्लैरिफिकेशन दिया है कि कौन सा बहाली कैसे होगा, किस टाइप से होगा। कुछ इन्होंने रूल नियम भी डिस्कस किए हैं, उसके बारे में हम लोग बातें करेंगे। बाकी जो रूल नियम आएंगे वो तो नोटिफिकेशन आने के बाद ही पता चलेगा, बट अभी इन्होंने कुछ बताए हैं उसके बारे में हम सोचूं आप लोगों को सूचना दे दूं। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं, इन्होंने डायरेक्ट मेंशन किया है जो लैंग्वेज पेपर होगा वो तीस नंबर का जो क्वालिफाइंग मार्क्स का होगा और उसमें ओवरऑल में आपको तीस मार्क्स लेकर आने हैं। उसमें no separate marks of English, आपको सेपरेट में जो तीस नंबर है उसको नहीं लाना है, आपको ओवरऑल में तीस प्रतिशत लाना है, उससे आप पास हो जाइएगा। वैसे ही जो नेक्स्ट इन्होंने बात किया है, no negative marking in language paper, आपका जो पेपर वन में है उसमें निगेटिव मार्किंग नहीं होगा। और जो, जो सेकंड बात इन्होंने बोला है कि जो उन लो, उनका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होगा वो एक अगस्त 2023 का होगा। यानी कि जैसे कि आपका जैसे जो एज हो गया, एज क्राइटेरिया हो गया, या आपका जो जितना भी डॉक्यूमेंट है जैसे सी टेट हो गया, एस टेट हो गया, जो भी आपका डॉक्यूमेंट हो वो आपका जो कट ऑफ डेट रहने वाली है वो रहने वाली है एक आठ दो हज़ार तेईस को, एक आठ दो हज़ार तेईस को। वैसे ही जो नेक्स्ट इन्होंने बात बताया है, ये एक आदमी जो सब्जेक्ट का सिलेक्शन करना है वो वही सब्जेक्ट चूज कर सकता है जिसमें उन्होंने स्टेट क्लियर किया हो। बिना स्टेट क्लियर किए उस, उसको आप दूसरे सब्जेक्ट को नहीं चुन सकते हैं। तो I hope कि ये वीडियो आपको समझ में आया होगा। और फिर नेक्स्ट इन्होंने बात किया है कि यहाँ पे बायोमेट्रिक ऑनथिक और सॉरी बायोमेट्रिक जो होगी वो मैंडेटरी होगी, यानी कि जो आप फॉर्म अप्लाई करते समय भी, जैसे कि आज के पेपर में भी दिया था, फॉर्म अप्लाई करते समय भी और एग्ज़ाम देते समय भी आपको वो देना होगा बायोमेट्रिक। और उसके बाद यहाँ पे दिया गया है अगर कि आप डिफरेंट लेवल का एलिजिबिलिटी रखते हैं, योग्यता रखते हैं, तो आप डिफरेंट एग्ज़ाम में एक साथ बैठ सकते हैं, सारा का एग्ज़ाम अलग अलग दिन में होगा। तो I hope कि ये बात आप लोगों को समझ में आ गया होगा। जो स्टेट का और जितना भी आपका कट ऑफ डेट है वो एक आठ दो हज़ार तेईस है। I hope आप लोग इसने बात समझ गए। यही एक महत्वपूर्ण सूचना थी। ऐसा ही और सूचना के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें पल पल के अपडेट के लिए, शिक्षक बहाली और कोई भी सरकारी अपडेट के लिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, कोई न्यू अगर के सूचना होती है। Thank you, bye bye.